हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है PRIYANKA। आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel stock fundamental analysis में। हर रोज़ हम किसी न किसी स्टॉक का फंडामेंटल रिव्यू लेते हैं। पूरा डिटेल में तो नहीं देखते हैं, डिटेल में देखना पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और आप सब भी बोर हो जाएँगे। इसलिए अगर आपको डिटेल में देखना है तो आप खुद जाके गूगल से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं कंपनी का। कंपनी का पूरा आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आप उसमें बैलेंस शीट वगैरह प्रॉपर तरीके से देखें क्योंकि किस, कितना भी कम हो किसी भी कंपनी का लगभग 25 से 30 पेजेस होते हैं, तो इतना बड़ा पेज, पेज यहाँ पे डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए आप खुद भी जाके पढ़ सकते हैं। डेली हम करते हैं, उसी में से आज एक कंपनी का हम मैं लेके आऊँ, लेकिन इस कंपनी का जैसे थंबनेल देखा हो भाग जाओ, उसी तरीके से इसका काम भी है। आप जानते हैं कि किसी भी कंपनी का audit report होती है जो कि एक सीए बनाता है, ठीक है। देखते हैं, सबसे पहले नंबर पढ़ लेते हैं, अकाउंट पढ़ते हैं। नंबर देखिए, कंपनी की टोटल इनकम 27 थी, 27 से 28, 34, थोड़ी सी इनकम इंक्रीज हुई है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन एक्सपेंस देख लेते हैं। कंपनी एक्सपेंस 62 था, 62 से 26, 26 से वन लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, बहुत ज़्यादा एक्सपेंस है। आप देख रहे हैं एक्सपेंस बहुत ज़्यादा है। इतना ज़्यादा एक्सपेंस होना किसी भी कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा भारी पड़ता है। इससे साफ नज़र आ रहा है कंपनी अच्छी नहीं है। अब इनकम माइनस एक्सपेक्टेशन निकालते हैं, एक्सपेंस निकालते हैं तो हमको प्रॉफिट या लॉस मिलता है, ठीक है। तो यहाँ भी ऐसे ही देखेंगे, जब कंपनी एक्सपेंस बहुत ज़्यादा है तो आपको पता ही है कंपनी को इनकम में से माइनस करेंगे तो लॉस ही निकल के आना है, प्रॉफिट तो नहीं आना, क्योंकि कंपनी के इनकम कम है, एक्सपेंस ज़्यादा है। जैसे आप देख सकते हैं कि, अ, अर्निंग, अर्निंग पर शेयर भी देखिए, अर्निंग पर शेयर माइनस में 26 था, फिर जीरो ट्वेंटी सिक्स, फिर नेक्स्ट जाके 55, मतलब आप देख सकते हैं अर्निंग पर शेयर भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, मतलब कंपनी बहुत बुरी तरीके से परफॉर्म कर रही है, बुरी तरीके से परफॉर्म कर रही है। कंपनी में कोई उछाल नहीं है, कंपनी के नंबर भी अच्छे नहीं है। कंपनी के नंबर ही बता दें कंपनी कैसी है, लेकिन यही, यही काफ़ी नहीं होते हैं, और भी चीज़ें होती हैं। आपको पता होगा किसी अकाउंट की रिपोर्ट बनाने के लिए सीए रखा जाता है और सीए ही audit report तैयार बनाते हैं, जिसमें लिखा होता है कि कैसे क्या कंपनी परफॉर्मेंस करी है। तो उसी में से कुछ पॉइंट सीए के लिखे हुए मैं आपके सामने है, स्क्रीन पे देखिए audit किए हुए हैं, जिसमें कि 12 नंबर का पॉइंट देखिए आप, इसमें जब सीए ने audit किया तो उन्होंने कंपनी के नंबर पे लिखा है, फ्यूचर के बारे में कुछ नहीं बोला है, मतलब वो कुछ बोल ही नहीं सकते कंपनी के बारे में, कंपनी कैसा इम्प्रूवमेंट अनाउंसमेंट में गड़बड़ दिख रही है कंपनी, आप देख सकते हैं सीए ने लिखा हुआ है। साथ साथ कंपनी का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहेगा आने वाले टाइम में, वो इसके बारे में कुछ फ्यूचर नहीं लिख पाया। अगर कोई सीए ऐसा लिखता है अपनी, अ, audit report में, पहली बात कोई लिखना नहीं चाहता, अगर कोई लिखता है तो समझ लीजिए कंपनी बहुत ज़्यादा खतरे में है, क्योंकि रिपोर्ट ही बता देती है कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है। उसके बाद आप देख सकते हैं मैंने जो अभी डेटा दिखाया था आपको, वो क्वार्टर वन के रिजल्ट नहीं थे, क्वार्टर सॉरी क्वार्टर फोर के रिजल्ट नहीं थे, अभी क्वार्टर फोर चल रहा है जैसे कि, लेकिन उन्होंने क्वार्टर वन के रिजल्ट शो किए। इसका मतलब आप यहाँ भी गड़बड़ समझ सकते हैं कि क्वार्टर वन के नंबर कोई कंपनी शो कर रही है, इसका मतलब क्या है, कुछ ना कुछ छिपा रही है। अब टेन नंबर में देख लीजिए, अब टेन नंबर में कंप्लीट बाय सितंबर 2022, इसमें भी आप देखेंगे पूरे पॉइंट्स को ध्यान से पढ़िए। इसमें भी कंपनी को दो business करती है कंपनी, एक सीबी कमर्शियल सील विकल्प है और एसएमई लोन प्रोवाइड करती है, रिलेटेड लोन का काम भी करती है, लेकिन इसमें भी इसके पोर्टफोलियो में भी बहुत गड़बड़ी देखी गई है कंपनी के। तो कंपनी पूरी तरीके से आप देख सकते हैं कि पूरा इसका जो एन एनपीए का जो रेशियो, ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए एनपीए का जो रेशियो वो भी लिमिट में होना चाहिए, लेकिन वो भी थ्री सोल्ड हो चुका है। थ्री सोल्ड आप देखिए इसमें स्क्रीन पे आपको पढ़ेंगे, पूरा अच्छे से पढ़िए क्योंकि मैं इतना हाईलाइट नहीं कर पाई हूँ, आप हाईलाइट करके पढ़ लीजिए। तो जो थ्री सोल्ड थ्री सोल्ड हो चुकी है कंपनी, कंपनी की लाइबिलिटीज भी एसेट से ज़्यादा है, लगभग 22 करोड़ है, बाईस सॉरी बाईस सौ करोड़ है, ठीक है। कंपनी की लाइबिलिटीज भी बहुत ज़्यादा है एसेट से, तो लाइबिलिटी ज़्यादा है, एसेट कम है, तो इससे भी कंपनी को बहुत लॉस होता है, इफेक्ट गंदा इफेक्ट पड़ता है। अब जिस कंपनी की बात करती हूँ, आप सोच रहे हो किस कंपनी की बात हो रही है, तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे दिख रही है इंडो स्टार कैपिटल finance. ये एक एसएमई लोन भी प्रोवाइड करती है कंपनी। आप देख सकते हैं कंपनी आठ परसेंट की गिरावट पे, लग सॉरी छः परसेंट की गिरावट पे शेयर है one two nine. Share share भी आप देख सकते हैं आ, आज कल आज की गिरावट है सिक्स परसेंट की, और आप अगर इसकी फाइव ईयर पे देखें सेवेंटी एट परसेंट की गिरावट है, जो कि ज़बरदस्त गिरावट है इस कंपनी में। मतलब कहीं अभी यही है, कुछ लोग इसको इस कंपनी को भी खरीद लेंगे, अगर इसका सौ रुपये रेट आ जाए तो लोग बोलेंगे अरे खरीद लो खरीद लो, ये तो कंपनी दो सौ, लेकिन ऐसे कंपनी में इन्वेस्ट करना पागलपंथी होती है सीधे सीधे शब्दों में। अब इसके आगे देख लेते हैं शेयर होल्डर की, तो प्रमोटर की देखते हैं एट्टी नाइन परसेंट प्रमोटर हैं, एफ आई वन है और डी आई वन है और पब्लिक एट है। मतलब यही देख लीजिए प्रमोटर ज़्यादा है, आज नहीं तो कल ये प्रमोटर बेच के जाएंगे, और जब बेचेंगे तो आम पब्लिक ही इसे खरीद लेगी, सोचेगी कि आगे जाके ये बहुत ब्लास्ट करेगा, लेकिन इस कंपनी का ऐसा कुछ फ्यूचर दिख नहीं रहा है क्योंकि ये कंपनी पूरी रेड में जाती हुई दिख रही है। आप देख सकते हैं क्योंकि इसकी बैलेंस शीट और इसके जो रिजल्ट हैं सारे आपके सामने हैं, आप खुद भी एनालिसिस कर सकते हैं। क्योंकि कंपनी का अभी भी जितना मैंने बताया आपको कुछ भी पॉजिटिव रिजल्ट नहीं रहा, क्योंकि एक सीए अगर किसी रिपोर्ट में ऐसा लिखता है तो उसका बहुत इम्पैक्ट पड़ता है उस कंपनी पे, ठीक है। अब इस कंपनी का रिजल्ट आप खुद भी चेक कर सकते हैं। इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन दबाइए जिससे आपको मेरी वीडियो की हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और हाँ, अभी आप नए हैं और आपने डीमेट अकाउंट नहीं खोला और आप डीमेट अकाउंट का खुलने का सोच रहे हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी हुई है, वहां से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट खोल सकते हैं और ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। और मैं आपके लिए और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो ऐसे लाऊंगी। अगर आप किसी कंपनी का डिटेल फंडामेंटल एनालिसिस चाहते हैं तो नीचे कमेंट करिए और बताइए किस कंपनी का पूरा फंडामेंटल एनालिसिस चाहते हैं, मैं श्योर आपके लिए उस टॉपिक पे पूरा डिटेल में फंडामेंटल एनालिसिस करके एक एक टॉपिक पे हम यहाँ पे वीडियो बना बना के मैं आपको प्रोवाइड करूँगी, ठीक है। और हाँ, आपने डीमेट अकाउंट नहीं खोला अगेन तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, वहाँ से जाके अपना डीमेट अकाउंट खोल सकते हैं, ठीक है। अब मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में और किसी नेक्स्ट टॉपिक पे किसी नए स्टॉक के साथ। Okay, bye bye, tata.